और अब खबर Kanpur से है। Mayur Group पर IT का शिकंजा, IT की जांच में 72 घंटे बाद भी जारी है। करोड़ों के टैक्स चोरी की आशंका जताई जा रही है। 40 ठिकानों में से 15 पर जांच खत्म हो चुकी है। मयूर से तेल खरीदने वाले कुछ फैक्ट्री मालिक भी इनकम टैक्स की रडार पर हैं। सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर मिल रही है। तो टैक्स चोरी की आशंका है, जिसके चलते IT ने यहां पर शिकंजा कसा है। 72 घंटे के बाद भी ये कार्रवाई जारी है। करोड़ों के टैक्स चोरी की आशंका जताई जा रही है। तो एक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं Kanpur से, जहां पर Mayur Group पर IT की टीम ने कार्रवाई शुरू कर दी है। जांच की जा रही है। 72 घंटे बीत चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये जांच जारी है। माना जा रहा है कि करोड़ों का टैक्स चोरी हुआ है, जिसके चलते कई डॉक्यूमेंट्स भी खंगाले जा रहे हैं। और साथ ही आपको बता दें कि ये वो तस्वीरें जहां कई ठिकानों पर IT की टीम पहुंची हुई है और लगातार 72 घंटे से ज्यादा का वक्त हो चुका है जहां पर कार्रवाई की जा रही है। कुल 40 ठिकानों पर जांच की जा रही है। ज्यादा जानकारी के साथ में अमित गंजू जुड़ गए हैं। अमित, क्या ज्यादा जानकारी, क्या अपडेट मिल पा रही है इस कार्रवाई को लेकर?
देखिए, मैं आपको बताना चाहूंगा कि कर अपवंचना की सूचना पर मयूर जो फूड प्रोडक्ट्स कंपनी है, जिनके मयूर ऑयल बनते हैं, इनके यहाँ छापेमारी की शुरुआत हुई, जिसमें अब तक की सबसे बड़ी ये छापेमारी बताई जा रही है, क्योंकि जिस तरह 140 से ज्यादा कर्मचारी अधिकारी इसमें लगे तो ताबड़तोड़ छापेमारी इसमें Kanpur, Kanpur देहात, इसके बाद दिल्ली, वेस्ट बंगाल में छापेमारी चली और इनसे कनेक्टेड, इनसे जुड़े हुए, इनसे अलायंस लोगों तक पूछताछ चली, जांच का दायरा बढ़ा और एक एक करके 7 करोड़ 80 लाख रुपए कैश अभी तक सामने मामला आया है। और इसके अलावा 3 करोड़ का सोना भी मामला आज सामने आया जो इनके एक फ्लैट से निकला है। अगर हम सूत्रों की माने तो छापेमारी अभी जारी है, हालांकि 15 स्थानों पर रोक दी गई और 25 स्थानों पर जारी है, जहां इन्हें उम्मीद है कि और कर वंचना का मामला सामने आ सकता है। इन सब के बीच 2019 में डीआरआई ने 110 करोड़ के इस मामले में जो सप्ताह का एक नियम का उल्लंघन हुआ था, उसके तहत इन पे कार्रवाई की थी, इनके निदेशक को गिरफ्तार किया गया था। उसी मामले में 52% के जो पेमेंट मोड है उसमें कहीं ना कहीं कर वंचना का मामला सामने आया, जिसके बाद छापेमारी के जो दायरा है और बढ़ता जा रहा है। अधिकारी और गहन से पूछताछ कर रहे हैं। मोबाइल, लैपटॉप और यहां तक कि उनके जो मोबाइल फोन हैं कंपनी के स्टाफ के लोगों, उनको देखा जा रहा है। और इन सब के बीच इन लोगों पर सर्विलांस की इनकी अपनी टीम है, उसको लगाया गया है। और फॉरेंसिक की टीम के 7 सदस्य कल मौजूद थे, लेकिन आज फॉरेंसिक की टीम वहां मौजूद नहीं है। और भी लोगों से पूछताछ हो रही है। और मयूर प्रोडक्ट के जो खरीदने वाले ऑयल हैं, 9 लोग ऐसे हैं जो इनकम टैक्स के रडार पर, जिसमें Kanpur का एक, Kanpur देहात, वेस्ट बंगाल, नदिया डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बंगाल पड़ती है, इसके अलावा रानीगंज, 3 डिस्ट्रिक्ट।
ठीक, तो अमित, कई लोगों की मुश्किलें इस कार्रवाई और जांच के बाद में बढ़ने वाली हैं। जानकारी साझा करने के लिए बहुत शुक्रिया आपका।